हाय गाइस, आपका स्वागत है अपने ही यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपको इस प्लांट के बारे में बताऊंगी जिसको मोस्टली लोग Christmas Tree के नाम से जानते हैं। बच्चों को ये प्लांट बहुत ही पसंद है, तो आप मार्केट से कोई भी आर्टिफिशियल प्लांट मत लाइए और इसी को एक छोटा सा प्लांट मार्केट से लेके आइए नर्सरी से, और उसकी केयर कीजिए और उसे ग्रोथ कीजिए और फिर उसे घर पर ही डेकोरेट कीजिए। बच्चों को ये डेकोरेट करना इसको बहुत अच्छा लगता है, तो हल्का छोटा मोटा काम जो है वो बच्चों को दे दीजिए जिससे वो इसको डेकोरेट करें और क्रिसमस को सेलिब्रेट करें। तो फिर से आपको मैं विश करती हूँ मैरी क्रिसमस। आज हम आपके लिए इस प्लांट की केयर और टिप्स लेकर आए हैं। I hope आपको ये पसंद आएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
सबसे पहले हम इस Plant के बारे में बात कर लेते हैं कि इस प्लांट का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि क्या इसका नाम है और किस किस नाम से इसको जाना जाता है और एक्चुअली ये प्लांट क्या है। तो सबसे पहले बात करूं तो इस प्लांट को एरोकेरिया भी बोलते हैं, मंकी पजल्स भी बोलते हैं। मोस्टली इसको Christmas Tree के नाम से ज़्यादा जाना जाता है। बच्चों का ये फेवरेट होता है, तो हर पेरेंट्स अपने घर में इसको रखते ही हैं और इसको डेकोरेट भी करते हैं। वो भी आज मैं आपको बताऊंगी कि इसको डेकोरेट करते हैं कैसे करते हैं। तो अक्सर मैंने देखा है कि ये जो प्लांट है वो हिल स्टेशन पे ज़्यादा रहता है। लास्ट समर वेकेशन में हम लोग ऊटी गए थे तो वहाँ मैंने इस प्लांट को बहुत ज़्यादा देखा था। ये स्लोप पर लगता है और फिर मैंने वहाँ हम लोग एक हफ्ते भी रहे थे तो वहाँ के वेदर को मैंने नोटिस किया कि वहाँ का वेदर जो है कभी हल्की धूप आ जाती है, कभी बारिश आ जाती है। तो ये मुझे पता चला कि इस प्लांट को मॉइस्चर पसंद है, हल्की धूप भी पसंद है और ये हिल स्टेशन पर बहुत चलता है। हिमाचल भी हम जब गए थे तो हिमाचल में भी मैंने ये बहुत सारे प्लांट देखे थे और वहाँ इनकी खूबसूरती देखते ही बनती है, आपके मन को भाव विभोर कर देगी। इस तरह का ये प्लांट है और ये इतनी खूबसूरती से बढ़ता है ऊपर की तरफ कि ये देखते ही बहुत अच्छा लगता है। तो आज हम इसके केयर और टिप्स के बारे में बात करेंगे जो मेरा बहुत ही मोस्ट फेवरेट प्लांट है। तो यदि फर्स्ट बात हम करते हैं इसमें तो हम सबसे पहले इसकी बात करेंगे धूप की। तो ये जो प्लांट है ये डायरेक्ट सनलाइट में ये ख़राब हो जाता है। इसकी जो लीव्स हैं ये जलकर ब्राउन हो जाएंगी और नीचे से झड़ने लग जाएंगी। तो क्यों? क्योंकि जब ये हिल स्टेशन पर होता है तो कभी ठंडा, कभी हल्की लाइट धूप, मतलब हल्की धूप जो छनकर इसको आती हो, डायरेक्ट सनलाइट में ये सर्वाइव नहीं कर पाएगा।
इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, आप देख रहे हैं इसकी लीव्स कितनी मोटी मोटी एकदम स्पंज की तरह, गद्दे की तरह हो रही हैं। तो इसकी लीव्स को इस तरीके से मेंटेन रखने के लिए, इसकी ग्रोथ को मेंटेन रखने, इसकी जो टिप्स हैं उनको जानना बहुत ज़रूरी है। तो धूप इसको ऐसी दीजिए जैसे कहीं से थोड़ी सी छनकर आ रही है, सुबह की मॉर्निंग की धूप लग गई। और धूप की बात करें तो एक क्या होता है कि जिस तरफ से आपके इस प्लांट को धूप लग रही है उसकी ग्रोथ अच्छी होती जाएगी, और दूसरी तरफ है जैसे इस तरीके से आपको ये दिख रहा है इसकी लीव्स ये छोटी हो रही हैं, तो आपको इसको टिल करते रहना है। जब भी आपको इसको धूप को एक तरफ आपने रख दिया है और जब आप दूसरी तरफ इसको शिफ्ट कर देंगे तो इस प्लांट को मूव करते रहिए। इससे क्या होता है, फ्रिक्वेंटली एक जैसा एक साथ ही बढ़ता है तो वो देखने में बहुत अच्छा लगता है। नहीं तो क्या होगा, एक तरफ से ये बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएंगी इसकी लीफ और एक तरफ इसकी लीव्स जो है छोटी हो जाएंगी और डल हो जाएंगी, तो वो उसका जो ग्रोथ सिस्टम है या जो देखने का जो लुक है वो थोड़ा सा ख़राब हो जाएगा। तो यही ये बात रही धूप की। अब बात कर लेते हैं पानी की। तो इसकी जो सॉइल है इसको मॉइस्चर पसंद है। मॉइस्चर मीन्स कि इसको पानी, नमी इसकी मिट्टी में बनी रहनी चाहिए, ये इसको पसंद है। इसको ओवर वाटरिंग भी नहीं करनी है, ओवर वाटरिंग में ये गल जाएगा। और यदि आपने इसको कम पानी दिया तो भी इसकी पत्तियां ब्राउन होकर नीचे गिर जाएंगी। तो इसमें आपको ध्यान रखना है, आपको चेक कर लेना है कि यदि पानी ज़्यादा है उसको सूखने दें तभी पानी दें, और ड्राई भी इसको नहीं रखना है। क्योंकि ये आप एक ये चीज़ देख लीजिए, ये हिल स्टेशन का पौधा है जहाँ अक्सर बारिश होती रहती है, तो ये पानी को भी ये बर्दाश्त कर लेगा और कम पानी ये कम सरवाइव कर पाता है। इसको ड्राई नहीं रहने देना है इस पौधे को।
आप इस प्लांट को प्रॉपर इस तरीके से शावर कीजिए। इसको शावर बहुत पसंद है। इसकी पत्तियों को आप धुलते रहिए जिससे इस पर जो भी डस्ट है वो साफ़ हो जाएगी। यदि इस तरीके से आप इसको शावर करते हैं तो इसकी जो पत्तियों में है वो मॉइस्चर बना रहता है, ये गीली रहती हैं और ये अच्छी कंडीशन में रहेगा। तो इस तरीके से आप इसको शावर भी कर दीजिए।
अब फ्रेंड्स, धूप और पानी की तो बात हो गई, अब बात कर लेते हैं इसका मेन पॉइंट फर्टिलाइज़र की। तो इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। आप दो महीने में, तीन महीने में थोड़ा सा एक मुट्ठी कोई भी कंपोस्ट आप डाल दीजिए। यदि आप इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र डालते हैं तो इस प्लांट की ग्रोथ अच्छी होती है। आप देख रहे हैं कि कितनी बढ़िया और कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है, कितना मेंटेन है ये पौधा। तो आप इसमें कॉफ़ी का जो पाउडर है उसको पानी में घोलकर भी आप इसको दे सकते हैं, वो फर्टिलाइज़र इसके लिए बेस्ट होता है। तो कॉफ़ी फर्टिलाइज़र आप यूज़ कर लीजिए। और एक बात और आपसे गाइस मैं शेयर करना चाहती हूँ कि इस प्लांट को कटिंग से नहीं लगाया जा सकता। यदि कई लोग कहते हैं कि हर प्लांट की आप कटिंग करके देख, लेकिन इस प्लांट को आप कटिंग से लगाएंगे तो ख़राब हो जाएगा। और दूसरी बात कि हम हर प्लांट का बताते हैं कि पिंचिंग करनी है, प्रूनिंग करनी है, लेकिन इसकी कोई कटिंग नहीं करनी है, नहीं तो इसकी शेप ख़राब हो जाएगी। यदि आपने इसकी कटिंग भी टॉप से कर दी तो फिर ये दो डिफरेंट कंडीशन में, दो डिफरेंट वे में जाएगा, जिससे इसकी शेप ख़राब हो जाएगी। ये इसी तरीके से प्लांट बढ़ता है, तो इसकी टॉप कटिंग नहीं करनी है, इसकी कोई कटिंग नहीं करनी है, नहीं तो ये पौधा जो है ये ख़राब हो जाएगा, इसकी जो शेप है वो भी ख़राब हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं रिपोर्ट करने की। तो ये जो प्लांट है इसको जल्दी से रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपको लगता है कि आपके जो पॉट है नीचे से आप देख लीजिए कि इसकी जो रूट्स हैं वो पॉट से बाहर निकल रही हैं, बहुत ज़्यादा हो गई हैं, तब कहीं आपको इसको दो तीन साल बाद इसको रिपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। नहीं तो आप इसी में आराम से इस प्लांट को बढ़ने दीजिए। जितना आप इसको रिपोर्ट करेंगे उतना ये डिस्टर्ब होगा। और रिपोर्ट करने की बात है तो आप स्प्रिंग सीजन में आप इसको रिपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि सर्दियों में क्या होता है ना इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र देना है ना इसको ज़्यादा डिस्टर्ब करना है प्लांट को, क्योंकि ये थोड़ा सा स्लीपिंग मोड में होता है सर्दियों में, तो इसको डिस्टर्ब नहीं करना है, बस इसको स्मूथली इसको धूप दिखानी है, पानी देना है और इसको ग्रोथ करने देना है। आप इसको डिस्टर्ब करेंगे, आपको लगेगा छोटा पॉट है बड़े में रखना है, तो आप इस तरीके से किसी बड़े पॉट में अंदर शिफ्ट कर दीजिए इसको, तो उसका लुक चेंज हो जाएगा, लेकिन इसको रिपोर्ट करने की गलती नहीं करनी है। और आज मैं, मुझे लगता है कि आपको इसके टिप्स अच्छे लगे होंगे। इसी तरीके की आप इसकी केयर कीजिए, ज़्यादा कोई केयर करने की ज़रूरत नहीं है। और सबसे बड़ी बात है कि ये प्लांट इंडोर नहीं चलता है। आप थोड़े दिन के लिए, क्रिसमस जो है, न्यू ईयर है, तो आप घर में डेकोरेट करने के लिए इंडोर रख सकते हैं, लेकिन आफ्टर that आपको इसको बाहर ही सनलाइट में ही आप इसको रखना पड़ेगा। और प्रॉपर सनलाइट नहीं, शेडी, शेड लविंग प्लांट की तरह इसको थोड़ी सी आप लाइट दीजिए। और अब मैं आपको बताती हूँ कि इस प्लांट को हम किस तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। तो चलिए डेकोरेशन स्टार्ट करते हैं।
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight, sing a sleighing song. Get a bobtail bay, two forty for his speed, and hitch him to an open sleigh, and you will take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it To ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप Christmas Tree को आप डेकोरेट कर सकते हैं। देखिए अभी बिल्कुल सिंपल जो लग रहा था Christmas Tree, उसको कैसे मैंने अपने बेटे की मदद से उसको डेकोरेट कर दिया। थोड़ी सी उसकी मैंने हेल्प कर दी है। आप देख रहे हैं ये कॉटन की मदद से आप थोड़ा सा स्नो इस तरीके का बना सकते हैं। ये छोटे-छोटे जो गिफ्ट आइटम्स हैं ये मार्केट में पैकेट में अवेलेबल होते हैं, बीस रुपये दस रुपये का। तो आप तरह तरह के ला के इस तरीके की रिंग और इस तरीके की ये सारी लेड लाइट्स भी आप लगा सकते हैं इसमें। इस तरीके के आइटम्स ला के इसको डेकोरेट कर लीजिए। और उसके बाद आप देखिए इस तरीके से रेड, इसमें ज़्यादा वो होता है कलेक्शन इसका, तो रेड इसमें आप कैंडल जगह लगा लीजिए। नीचे है आप देखिए मैंने ये दो एक छोटा सा हाउस रखा हुआ है, उसके साथ दो पेंगुइन रखे हुए हैं। इस तरीके के पास आपके पास जो भी मटेरियल है आप इसमें डेकोरेट कर लीजिए और इसका लुक देखिए बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया है तो फटाफट से लाइक और शेयर कर दीजिए और हैव अ नाइस डे। आप एंजॉय कीजिए क्रिसमस को और आपसे फिर मिलती हूँ एक नए प्लांट्स के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए good bye, happy new year.